अब हम ये देखते हैं कि अगर हमारे पास बड़े बड़े नंबर्स हों तब हम उनका एलसीएम कैसे फाइंड करेंगे। तो वैसे केस में हम प्राइम फैक्टराइजेशन प्राइम फैक्टराइजेशन का इस्तेमाल करेंगे। ये प्राइम फैक्टराइजेशन बहुत ज़रूरी चीज़ है, इसको बहुत अच्छे से समझ लेना, क्योंकि एचसीएफ निकालना हो या एलसीएम निकालना हो, प्राइम फैक्टराइजेशन हमेशा काम आता है। तो हम समझते हैं अब कि अगर हमारे पास एलसीएम है, एलसीएम अगर निकालना है तो अब हम प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू कैसे निकालेंगे। तो चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे अगर मुझे एलसीएम निकालना हो दो नंबर्स का, और दो नंबर्स हैं हमारे पास, मान लीजिए 24 और 16, ठीक है, 24 और 16 हमने ले लिया और इनका हमको एलसीएम पता करना है। तो सबसे पहले हम दोनों को प्राइम फैक्टराइज कर देते हैं, इतना तो हम कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप पहले वीडियो को पॉज करें अच्छे बच्चे की तरह और फिर उसको प्राइम फैक्टराइजेशन करें उसका, और फिर आके इस वीडियो को वापस से देखें। तो आई होप कि आपने किया होगा। तो अब हम करते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे, तो जल्दी जल्दी पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। 24 का तो 2 से डिविजिबल है तो यहाँ पे आ जाएगा 12, फिर 2 से हम कर दिए, फिर यहाँ पे आ जाएगा 6, फिर 2 से, फिर यहाँ पे आ गया 3। <laughs> अब तो 2 का काम नहीं होगा तो हमने यहाँ पे 3 डाल दिया, फिर फाइनली आ गया 1। वैसे अगर 16 को करें तो 16 को जब हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 2 से करेंगे तो आ जाएगा 8, फिर 2 से करेंगे तो आ जाएगा 4, फिर 2 से करेंगे तो आ जाएगा 2, और फिर फाइनली 2 से करेंगे तो आ जाएगा 1। तो मतलब अगर कोई नंबर को 16 से डिविजिबल होना है तो उसके अंदर ये सारी चीज़ तो होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, two into two into two into two into two, चार बार टू, ठीक है। अगर कोई नंबर 16 का मल्टीपल है, जैसे 32 मान लो, ठीक है, 32, तो 32 के अंदर ये चार बार 2 तो आना ही चाहिए और आएगा भी। तुम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करके देखो, 32 को 2 से करेंगे आ जाएगा 16, फिर 2 से करेंगे आ जाएगा 8, फिर 2 से करेंगे आ जाएगा 4, फिर 2 से करेंगे आ जाएगा 2, और फिर 2 से करेंगे तो आ जाएगा 1। तो चार बार 2 तो आना ज़रूरी है, उसके बाद जो भी आ सकता है उससे हमें मतलब नहीं है। हमें बस इतने से मतलब है कि अगर कोई नंबर 16 का मल्टीपल है तो उसके अंदर ये चार बार 2 मल्टीप्लाइड फॉर्म में रहेंगे ही। सेम केस है 24 के साथ कि अगर कोई नंबर 24 का मल्टीपल है तो उसके अंदर 2 into two into two into three रहना ही पड़ेगा उसको। जैसे मान लो 48, 48 24 का मल्टीपल है, ठीक है, 24 टू ज़ा 48 होता है। तो इसको जब तुम करोगे, चलो इसको 3 से हम शुरू करते हैं, तो थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री सिक्स ज़ा एटीन, सिक्सटीन आ गया। फिर इसको हमने 2 से कर दिया तो आ गया 8, फिर 2 से किया तो आ गया 4, फिर 2 से किया तो आ गया 2, और फिर 2 से किया तो आ गया 1। तो हमारे पास क्या है, तीन बार हमारे पास 2 हैं और फिर एक 3 है। यहाँ पे हमारे पास देखो 1 2 3, तीन बार 2 है और एक 3 है और एक 2 एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो वो इसलिए क्योंकि फोर्टी एट टू ज़ा, सॉरी, ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट होता है। तो बस कहने का इतना मतलब है कि अगर कोई नंबर 24 का मल्टीपल हो रहा है तो उसके अंदर two into two into two into three आएगा ही। बस इसी आइडिया का इस्तेमाल हम लोग एलसीएम निकालने में करते हैं। अब अगर कोई नंबर अब अगर कोई नंबर एलसीएम हो 16 और 24 का, ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर कोई नंबर 16 और 24 का एलसीएम है तो उसके अंदर ये भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए, ठीक है। तो हम बनाते हैं, मान लो जो अननोन नंबर है उसको हम लोग ऐसे शो कर देते हैं क्वेश्चन मार्क से, जो एलसीएम है 16 और 24 का। अब वो नंबर के अंदर ये होना चाहिए और ये होना चाहिए। तो सबसे पहले हमने 24 वाला लिख लिया सारा, two into two into two into three, ठीक है, 24 आ गया पूरा। अब ये भी होना चाहिए, तो क्या करें हम, क्या यहाँ पे हम पूरा यहाँ पे फिर से लिख दें? तो मुझे लगता है वो गलत हो जाएगा अगर हम पूरा लिख देंगे तो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी तीन बार टू तो आ ही चुका है और तीन बार टू तो यहाँ पे भी है, तो हम क्यों रिपीट करें, क्योंकि हमें तो लोएस्ट चाहिए। अगर हम रिपीट करेंगे तो हम तो वो मल्टीपल ज़रूर होगा, लेकिन हमको लोएस्ट चाहिए ना, तो इसीलिए हम यहाँ पे इन रिपीटेड पार्ट को नहीं डालेंगे। ये ऑलरेडी यहाँ पे आ चुके हैं, तो ये ऑलरेडी है यहाँ पे, ये भी ऑलरेडी है यहाँ पे, ये भी ऑलरेडी है, ये वाला टू नहीं है क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ थ्री टू है, तो यहाँ पे हम एक और टू मल्टीप्लाई कर देते। बस ये जो नंबर आएगा, और ये नंबर क्या है, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट। तो ये जो फोर्टी एट है वो सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर का Least Common Multiple होगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, अब आप इसको ऐसे समझे, अब हम प्रोसेस पे ध्यान देते हैं कि अगर हमारे पास दो नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन है तो हम उससे उसका एलसीएम कैसे निकालेंगे। तो कोई बात नहीं, सीधी सी बात है, एलसीएम निकालने के लिए आप पहले ऐसे लिख देंगे 16 और 24 का एलसीएम जो होगा, जैसे आप देखते जाइए 16 में क्या है, तो 16 में सिर्फ 2 है, कितनी बार है, चार बार, तो आप चार बार 2 लिख दीजिए ऐसे, वन टू थ्री फोर, चार बार 2 हमें चाहिए, इतना तो कंपलसरी है, तो हमने यहाँ लिख दिया। अब 24 में क्या है, यहाँ पे 2 भी है और 3 भी है, ठीक है, लेकिन 2 तो 3 ही बार है और हमने 4 बार तो यहाँ ऑलरेडी लिख दिया है, तो 2 हम यहाँ से नहीं उठाएंगे, ठीक है। मान लो यहाँ 5 बार 2 रहता तब हम यहाँ एक और 2 मल्टीप्लाई कर देते, तब ठीक है, लेकिन यहाँ तो 3 ही बार है तो हमने 4 बार ऑलरेडी मल्टीप्लाई किया है, तो हमें ज़रूरत नहीं है। इंटू थ्री, यहाँ इंटू थ्री नहीं था तो ये इंटू थ्री एक्स्ट्रा है, तो हम यहाँ पे इंटू थ्री कर देंगे, तो हमारा आ जाएगा 48। एक और एग्जाम्पल करके देख लें ताकि ये कॉन्सेप्ट अच्छे से ही एकदम मस्त वाला क्लियर हो जाए। तो ठीक है, तो हम थोड़ी सी जगह बना लेते हैं पहले यहाँ पे। अब मान लो हम दो नंबर ले लेते हैं जो हैं, जैसे एलसीएम अगर हमको निकालना हो, जैसे मान लो कोई नंबर है 8 और 14, ठीक है, 8 और 14 का एलसीएम निकालना है हमको। तो 8 को जब हम प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, two into two into two. करके देखना तुम, ठीक है, अगर तुमको डाउट हो तो तुम प्लीज़ करके देखना वीडियो को पॉज करके। वैसे ही जब हम 14 को फैक्टराइज करेंगे, प्राइम फैक्टराइज करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, टू इंटू सेवन। अब हमको एलसीएम निकालना है तो यहाँ पे तो सिर्फ 2 है और वो भी 3 बार, और यहाँ पे तो एक बार 2 है और एक बार 7 है, तो जो एलसीएम होगा उसमें हमको 3 बार 2 तो लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू आप यहाँ पे लिख दो two into two into two, ये हमारा पूरा आ गया। अब टू इंटू सेवन, ये वाला टू तो ऑलरेडी आ चुका है एक बार और सेवन नहीं है, तो यहाँ पे बस हम सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो एट और फोर्टीन का एलसीएम हो जाएगा फिफ्टी सिक्स।